तो आपको 20-25,000 के बीच में एक अच्छा फोन चाहिए, तो जी हाँ, हम है ना, ये वीडियो हम इसलिए करते हैं अगर 15-20,000 के बीच में फोन चाहिए, तो हमने under 20,000 का वीडियो हमने अल्रेडी कर दिया है अगर नहीं देखा तो जाके ज़रूर देखेगा और दोस्तों जब हम ये वीडियो करते हैं तो बहुत सारा रिसर्च, बहुत सारा एफोर्स आता है और ये सिर्फ और सिर्फ आपके लिए तो सबस्कारब करणा मत बुलिएगा क्योंकि बहुत सारे वीडियोज आ रहे है तो दोस्तों आपको वन प्लस का फोन चाहिए, बहुत सारे लोगों को वन प्लस के फोन अच्छे लगते है 6.7 इच की एमोलेट 120 हर्स की डिस्प्ले मिलती है IP54 का सर्टिफिकेशन है और NFC नहीं है दोस्तों 5500 mAh की बैटरी एं 100W का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर मिलता है साथी में 50 प्लस 8 मेगा पिक्सल का फंक्शनल कैमेरा मिलता है और 16 मेगा पिक्सल का सेलफी कैमेरा मिलता है लेकिन दोस्तों इसमें आपको 3 साल के मेजर अप्डेट मिलते है तो अच्छा था तो अब आपको clean UI experience वाला और अच्छा camera वाला phone चाहिए, तो Moto H50 Fusion आप जरूर से ले सकते हैं। जनरली बाइस से इस अजार इसकी price है और इस price range में आपको IP68 का certification मिलता है। मुझे नहीं लगता कि इस price range में आपको कोई और phone भी देता होगा। Main highlight इस camera इसमें आपको 50 megapixel का Sony LYT700C sensor आता है जो की इस price range में सबसे पहला phone है। जो की बहुत ही कमाल के photos और वीडियो quality निकाल के देता है और 32 megapixel का selfie camera है। तो अगर आप vlogging बगेरा करते हो, indoor shoot करते हो, outdoor shoot करते हो तो आपको बिलकुल भी दिक्कत नहीं होगी। अच्छी display है, 6.7H की full HD display है, 144Hz का refresh rate है, बाकी सब कुछ है इसके अंदर, Qualcomm Snapdragon 7S Gen 2 का processor है, 5000 million power की battery है, और साथी में आपको 3 साल के major and 4 साल के security updates मिलते हैं। तो आपको camera important है, display important है, clean UI experience वाला phone चाहिए, तो Moto H50 Fusion आप जरूर से ले सकते हो। वैसा दोस्तो जो भी smartphone में आपको बता रहा हूँ, उन सभी की link मेंने description में डी हुई है, तो जाके जरूर देखेगा। दोस्तो अगर आपको gaming centric smartphone चाहिए, बहुत ज्यादा gaming वगेरा करते हो, gamers के हाथ में हो ऐसा दिखना चाहिए, तो मैं suggest करूँगा Infinix GT20 Pro, जो की अभी-भी थोड़े दिन पहले ही launch हुआ है। इसमें MediaTek Dimensity 80-200 Ultimate Processor आता है, जो powerful gaming form मनाता है, जिसमें BGMI जैसी गेम आप 90 FPS पर खेल पाओगे, और Genesis Impact जैसी गेम हाफ एन आवर तक भी खेलोगे, तो आपको 60 FPS मिलेगा। साथी में Pixelworks X5 chipset आती है, जो gaming के टाइप पर आपको graphics वगेरा भी बैटर परफॉर्म करेगा। एन 45W का charger भी मिलता है, और हाँ, एक चीज़ बताना मैं भूल गया, इसमें आपको cooler भी मिलता है, जैसे कि आप heavy gaming वगेरा करते हो, तो phone ज्यादा गरम ना हो, तो इसको ठंडा रखने के लिए, तो 24999 इसकी price है, और जैसे मैंने बताया कि अगर आपका main focus gaming है, तो आप इसे जरूर से ले सकते हो, तो अब दोस्तों आपको अच्छा performance चाहिए, अच्छी display चाहिए, multimedia का ज्यादा सौक है, तो मैं सजेस्ट करूँगा Poco X6 Pro, MediaTek Diamond City 8300 Ultra processor है, जिसका Enthedus score 1.4 million के अराउंड आता है, तो performance कमाल का है, और wild bush 2.2 का support भी मिलता है, जिससे आप smoother gameplay कर पाओगे, और एक चीज, X-axis linear motor है, उसकी वज़े से उसका जो hectic feedback जबरदस्त है, you should not have any problem in multitasking and gaming, Multimedia के लिए display भी अच्छी है, 6.7 inch की 120Hz की AMOLED display है, 8GB RAM, 256GB का बड़ा storage मिलता है, और साथी में 5000mAh की बैटरी और 67W की charging मिलती है, तो सभी चीज के पास देखोगे, और अच्छा performance वाला, अच्छा display वाला phone चाहिए, तो Amazon के उपर 12GB, 256GB वाला variant आपको 20,000 के अराउंड तो आपको पता है कि आपको कहां से खरीदना है, अब दोस्तों आपको all-round phone चाहिए, whether it is performance, whether it is looks, gaming, display, सभी मामले में, तो मैं कहूंगा Realme GT60 आपको सब कुछ देता है, absolutely great phone दोस्तों, 6.78 inch 120Hz, Full HD+, Cloud AMOLED display है, जो 6000 nitspeak brightness के साथ आता है, Snapdragon 7 Plus Gen 3 का प्रोसेसर है, जिसका Android score 1.5 million के अराउंड आता है, LPDDR 5X RAM है, और UFS 3.1 and UFS 4.0 का स्टोरेज टाइप है, 5500 million power की बैटरी है and 120W का फास्ट चार्जिंग है, gaming के लिए 140 mm2 का वेपर कुलिंग चेंबर आता है, जो Realme क्लेम करता है कि सबसे बड़ा वेपर कुलिंग च certification है और साथी में studio speaker भी है, camera की बात करो तो 50 plus 8MP का OIS camera मिलता है and 32MP का selfie camera मिलता है, जो की अच्छे photos and video quality निकाल के देता है, तो overall phone के बारे बात करो तो 25,000 की price range से सुरू होता है, लेकिन offers वगेरा लगाओगे, car वगेरा लगाओगे, तो discount आपको आराम से मिल जाएगा, तो 25, 25,000 में Realme 60 GT definitely all round phone में stand out करता है, तो ये थे सबसे अच्छे smartphone जो 25,000 की price range में मिलते हैं, अगर आपको कोई सवाल हो या फिर कोई phone रह गा है इस list में, तो comment section में जरूर से बढ़ाएगा, और सभी की link में रहने description में दी हुई है, तो जाके जरूर देखेगा, और अपने दोस् इस वीडियो में इतना ही मिलता हूँ, नेक्स वीडियो में तब तक के लिए, keep healthy and stay safe.